श्री सदगुरु महाराज की जय। संत पलटू साहब का भजन। अपने अपने कर्म जो अपने अपने साथ, अपने अपने साथ करे सो आगे आवे। बाप के करनी बाप पूत के पूत पावे। जोरू अपनो पाए खसम को अपना फलता। अपनी करनी सेती जीव सब पार उतरता। भला बुरा है संग और न संगी कोई, देखो बुझी बिचारी संग ये जई है दोई। पलटू करनी और की नहीं और के मात, अपने अपने कर्म जो अपने अपने साथ, अपने अपने कर्म जो अपने अपने साथ। भावार्थ, मनुष्य का किया हुआ अपना अपना कर्म उसे फल भोगने के लिए उसके साथ साथ लगा रहता है। मनुष्य वर्तमान समय में जो कर्म करता है वह आगे चलकर मनुष्य से अपना फल भोगवाता है। पिता के द्वारा किए गए कर्म का फल पिता को ही भोगना पड़ता है और पुत्र के द्वारा किए गए कर्म का फल पुत्र को ही। इसी प्रकार पत्नी अपने किए कर्म का फल पाती है तो पति को अपने द्वारा किए गए कर्म का फल भोगना पड़ता है। अपने अपने सुकर्म से सभी जीव संसार समुद्र के पार उतर जाते हैं। अच्छे बुरे कर्म जीवों के साथ सदा ही लगे रहते हैं, दूसरा कोई जीवों के साथ सदा ही नहीं लगा रहता है। आप खूब सोच विचार कर समझ लीजिए कि आपके परलोक जाने के समय आपके ये ही दोनों कर्म, अच्छे बुरे कर्म, आपके साथ जाएंगे। संत पलटू साहब कहते हैं कि किसी एक मनुष्य का कर्म दूसरे मनुष्य के सिर पर नहीं चढ़ता, अर्थात किसी एक मनुष्य का कर्म उससे ही फल भोगवाता है, दूसरे किसी से नहीं। श्री सदगुरु महाराज की जय।